Hello students, O2IASAcademy के HCS channel पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। मेरा नाम ज्योति कौशल है और आज से हम देखने वाले हैं HCS Prelims के लिए लास्ट वन ईयर के Current Affairs. तो मई 2021 से लेके अप्रैल 2022 तक के जितने भी Current Affairs है वो हम HCS Prelims वाली सीरीज़ में कवर करने वाले हैं। क्योंकि आपको पता ही है कि जो HCS का एग्ज़ाम है वो जुलाई के मंथ में कभी भी उसकी डेट आ सकती है, तो हम कोशिश करेंगे कि जून के मंथ तक हम इन सारे Current Affairs को कवर कर लें। शुरू करने से पहले आपको बता दूं कि अगर आप स्टेट पीसीएस या फिर यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो आप O2IASAcademy की ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। वहां पर आपको बहुत सारे कोर्सेज मिल जाएंगे। ऐसे ही अगर आप HCS की प्रेपरेशन कर रहे हैं तो आपको ऐसे बहुत सारे कोर्सेज मिल जाएंगे। फाउंडेशन कोर्स मिल जाएगा जिसके अंदर हमने हर एक जीएस सब्जेक्ट को बहुत ही ज़्यादा डेप्थ में कवर किया है। इन the same way जैसे आपका प्रीलिम्स आ रहा है, अगर आप प्रीलिम्स की तैयारी करना चाहते हैं तो आप टेस्ट सीरीज़ को ज्वाइन कर सकते हैं। तो हमने HCS Prelims के लिए बहुत सारी ऐसी टेस्ट सीरीज़ भी लॉन्च करी हैं आपके लिए, तो आप जाकर इनको ज्वाइन कर सकते हैं। और जो भी हम यहाँ पे Current Affairs कवर करेंगे, अगर आपको इस वीडियो की पीडीएफ चाहिए तो आप O2IASAcademy की ऐप पर ही जाकर इस पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। तो शुरू करते हैं आज सबसे पहले हम अपने Art & Culture के पिछले एक साल के Current Affairs. तो सबसे पहले बात करते हैं सूरज कुंड इंटरनेशनल क्राफ्ट्स मेला के बारे में। आपको पता ही है कि हरियाणा के अंदर फरीदाबाद में सूरज कुंड वाले रीजन में इस मेले को ऑर्गेनाइज किया जाता है। ये जो मेला है अलग अलग अथॉरिटीज़ मिलकर ऑर्गेनाइज करती हैं। कई बार आपसे प्रीलिम्स में ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि बताओ जो सूरज कुंड मेला है वो कौन ऑर्गेनाइज करता है। तो यहाँ पर अलग अलग मिनिस्ट्रीज़ हैं, जैसे कि मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म हो गया, टेक्सटाइल हो गया, कल्चर हो गया एंड एक्सटर्नल अफेयर्स हो गया। ये सारी की सारी जो मिनिस्ट्रीज़ हैं हरियाणा टूरिज्म के साथ मिलकर इस मेले को ऑर्गेनाइज करती हैं। अगर आपने कभी ये मेला अटेंड किया होगा तो आपको पता होगा कि यहाँ पर अलग अलग क्राफ्ट्स पर्सन और आर्टिसंस आते हैं जो अपने टैलेंट को यहाँ पर शो करते हैं। उन्होंने अपने हाथ से बनाई हुई बहुत सारी अलग अलग चीज़ों को वो यहाँ पर शोकेस करते हैं। तो ऐसे जाके आप इस मेले में से इन सारी चीज़ों को खरीद भी सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट हम बात करते हैं अपातानी टेक्सटाइल प्रोडक्ट के बारे में। तो रिसेंटली आपको पता होगा कि अरुणाचल प्रदेश वाले रीजन में जो लोअर सुबनसिरी वाला डिस्ट्रिक्ट है वहाँ पर एक रीजन लाई करता है जिसका नाम है ज़ीरो रीजन। ठीक है, इस ज़ीरो रीजन के अंदर एक ट्राइब रहती है और ये जो ट्राइब है वो अपातानी टेक्सटाइल्स के प्रोडक्ट्स को बनाने के लिए जानी जाती है। तो रिसेंटली एक कंपनी है, इन्होंने अपातानी टेक्सटाइल प्रोडक्ट के लिए जीआई टैग लेने के लिए बात करी है। जीआई टैग के बारे में अब थोड़ी देर तक हम देखते हैं, पहले बात करते हैं अपातानी टेक्सटाइल प्रोडक्ट के बारे में। तो ये एक ऐसे अलग ही टाइप का प्रोडक्ट है, टेक्सटाइल है, एक क्लॉथ है जिसके ऊपर अलग अलग डिज़ाइंस करे जाते हैं, ज्योमेट्रिक पैटर्न्स होते हैं, जिगजैग पैटर्न होते हैं। और ये जो टेक्सटाइल प्रोडक्ट है वो बेसिकली एक ट्राइब ही बना सकती है जो कि अरुणाचल प्रदेश वाले रीजन में लाई करती है। तो बात करते हैं ज्योग्राफिकल इंडिकेशन टैग के बारे में। तो अगर किसी जगह का कोई ऐसी चीज़ फेमस है जो कि वहाँ के लोग ही बना सकते हैं तो उसको हम जीआई, उसके लिए हम जीआई टैग ले सकते हैं। ज्योग्राफिकल इंडिकेशन टैग जो है वो एक एक्ट द्वारा रेगुलेटेड होता है जिसका नाम है ज्योग्राफिकल इंडिकेशन टैग, जो कि 1999 के अंदर बना था। इसके अंदर अगर किसी भी प्रोडक्ट के लिए जीआई टैग चाहिए तो वो जीआई टैग सिर्फ 10 साल के लिए वैलिड होता है। 10 साल होने के बाद उस जीआई टैग को दोबारा से रजिस्ट्रेशन करवा के टैग लिया जा सकता है, एक्सटेंड करवा सकते हैं उसकी रजिस्ट्रेशन बेसिकली, ठीक है। बात करते हैं कि कौन इस टैग को प्रोवाइड करता है। तो जो controller general of patents design and trademark है, यही ज्योग्राफिकल इंडिकेशन टैग्स को प्रोवाइड करते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं कि तमिलनाडु वाले रीजन में एक म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट बनाया जाता है जिसके लिए जिसके लिए उनको एक जीआई टैग मिला है, जिसका नाम है नारासिंगापट्टई नागस्वरम। तो तमिलनाडु के अंदर एक विलेज है जिसका नाम है नारासिंगापट्टई, और इस रीजन में जो लोग हैं वो पर्टिकुलर इस म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट को बनाते हैं और इन्होंने इसको बनाने की जो कला है वो अपने पूर्वजों से ली है। तो ये जो म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है वो इसी विलेज में बनाया जाता है, इसीलिए इन्होंने इस चीज़ के लिए जीआई टैग लिया है। अगर मैं बात करूं बाकी के ज्योग्राफिकल इंडिकेशन टैग्स के बारे में तो अलग-अलग रीजन जो हैं उन्होंने अलग-अलग जीआई टैग्स लिए हुए हैं। आपने हरियाणा का स्पेशली याद रखना है कि हरियाणा वाले रीजन को अभी तक सिर्फ दो चीज़ों के लिए जीआई टैग दिया गया है। सबसे पहला है बासमती राइस। हरियाणा के अलावा और कई सारी स्टेट्स हैं जिनको बासमती राइस के लिए जीआई टैग दिया गया है। In the same way Haryana को फुलकारी के लिए भी जीआई टैग मिला है। हरियाणा के साथ साथ बाकी की स्टेट जैसे पंजाब हो गया, राजस्थान हो गया, इनको भी फुलकारी के लिए जीआई टैग मिला हुआ है। ये कुछ चीज़ें आपने हरियाणा से रेलेवेंट याद रखनी है। नेक्स्ट हम बात करते हैं कावी आर्ट के बारे में। तो सबसे पहली बात तो ये आर्ट कैसी है, कौन से रीजन में फेमस है। तो गोवा वाले रीजन के साथ साथ महाराष्ट्र और कर्नाटका में इस आर्ट को किया जाता है। इस आर्ट के अंदर रेड सॉइल से इस आर्ट को किया जाता है और लाल मिट्टी से इसमें अलग-अलग प्रकार के डिज़ाइन बनाए जाते हैं दीवारों के ऊपर, ठीक है। तो आपने कावी आर्ट के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट हम बात करते हैं जगन्नाथ टेम्पल के बारे में। तो रिसेंटली ये न्यूज़ में इसीलिए था क्योंकि ओडिशा जो स्टेट है उन्होंने जगन्नाथ टेम्पल एक्ट में कुछ अमेंडमेंट्स करी हैं। बात कर लेते हैं जगन्नाथ टेम्पल के बारे में। सबसे पहली बात तो गंगा डायनेस्टी के टाइम ट्वेल्थ सेंचुरी में इसको बनाया गया था और कौन से किंग द्वारा बनाया था, that is king Anantavarman Choda Ganga Dev, ठीक है। इन्होंने इस जगन्नाथ टेम्पल को ट्वेल्थ सेंचुरी में बनाया था। जगन्नाथ टेम्पल जो है ओडिशा के पुरी में लोकेटेड है, इसको हम यमनिका तीर्थ भी कहते हैं। इसके अलावा इसको वाइट पगोडा भी कहा जाता है। इसके अलावा जो जगन्नाथपुरी टेम्पल है वो चार धाम में भी इंक्लूडेड है, जिसमें बाकी के आपको पता ही होगा कि बद्रीनाथ हो गया, द्वारका हो गया, पुरी हो गया और रामेश्वरम हो गया। तो पुरी के अंदर ये जगन्नाथ टेम्पल इंक्लूडेड है।
नेक्स्ट हम बात करते हैं माया सिविलाइजेशन के बारे में। जैसे आपको पता ही है कि इंडस सिविलाइजेशन जो है वो हमारे पंजाब वाले और पाकिस्तान वाले रीजन में लाई करती है। इन द सेम वे आपने याद रखना है कि जो माया सिविलाइजेशन है वो सेंट्रल अमेरिका वाले रीजन में लाई करती है, सेंट्रल अमेरिका और मैक्सिको वाले रीजन में लाई करती है। काफ़ी सारी स्टडीज़ आई तो इन स्टडीज़ में ये पाया गया कि ये जो सिविलाइजेशन है वो इसीलिए ख़त्म हो गई क्योंकि वहाँ पे सूखा पड़ गया था। सूखा पड़ने की वजह से वहाँ पे भूखमरी आ गई और उसकी वजह से जो लोग हैं वहाँ पर सारे ख़त्म हो गए। लेकिन अभी रिसेंटली स्टडी में ये पाया गया है कि माया सिविलाइजेशन के अंदर कुछ बहुत सारी ऐसे प्लांट्स थे जो कि ड्रॉट रेजिस्टेंट थे। दैट मीन्स ऐसे प्लांट्स जो कि ड्रॉट के टाइम पर भी उग सकते हैं। तो एक तरह से इस स्टडी ने कंफ्यूज कर दिया है कि माया सिविलाइजेशन डिस्ट्रॉय क्यों हुई थी। आपने याद रखना है कि जो माया सिविलाइजेशन है कौन से पीरियड में आई थी, दैट इज 250 सीई और 900 सीई के बीच में ये सिविलाइजेशन लाई करती थी। नेक्स्ट हम बात करते हैं कि जो नेशनल मॉन्यूमेंट्स अथॉरिटी है उन्होंने ये बोला है कि जो आदि शंकर देव हैं उनकी बर्थ प्लेस को हम मॉन्यूमेंट ऑफ नेशनल इंपॉर्टेंस की लिस्ट में डालना चाहते हैं। अगर मैं बात करूं आदि शंकर देव के बारे में तो आपको पता ही होगा कि केरला वाले रीजन में आदि शंकर देव जी का जन्म हुआ था। वो भगवान शिव की पूजा करते थे और 33 साल की उम्र में उनको समाधि प्राप्त हो गई थी। इसके अलावा आदि शंकर देव को और अलग-अलग चीज़ों के लिए जाना जाता है, जैसे कि अद्वैत फिलॉसफी के बारे में जाना जाता है। अद्वैत फिलॉसफी ये बात करती है कि जो ब्रह्मा और सोल है वो एक ही होते हैं, ठीक है। इन द सेम वे अलग-अलग फिलॉसफी है, जैसे द्वैत फिलॉसफी हो गया, तो आपने याद रखना है कि जो आदि शंकर देव हैं वो अद्वैत फिलॉसफी को मानते थे। इसके अलावा आदि शंकराचार्य जी के बारे में आपको ये याद होना चाहिए कि उत्तराखंड के अंदर अभी रिसेंटली हमारे प्राइम मिनिस्टर जी ने एक 13 फीट स्टैचू को इनॉग्रेट किया था, ठीक है, उत्तराखंड वाले रीजन में इनॉग्रेट किया था, ये आपने याद रखना है। नेक्स्ट हम बात करते हैं कला कुंभ के बारे में। तो रिसेंटली जो national gallery of modern art है उन्होंने आज़ादी के अमृत महोत्सव मनाने के लिए कला कुंभ मेले को भी ऑर्गेनाइज किया है। कला कुंभ के अंदर होता क्या है कि जो आर्टिसंस होते हैं वो बड़े-बड़े स्क्रोल्स लेकर आते हैं और उसको दीवार पर लगा देते हैं, फिर उसके बाद उन स्क्रोल्स के ऊपर पेंटिंग करी जाती है, ठीक है, ये सब चीज़ें परफॉर्म करी जाती हैं। और रिसेंटली इनकी जो आर्टिस्टिक थिंग्स हैं इन सब चीज़ों को रिपब्लिक डे ऑफ इंडिया में भी इंक्लूड किया गया था। और इस कला कुंभ को ऑर्गेनाइज करने के लिए अलग-अलग मिनिस्ट्रीज जो हैं वो साथ आई थी, जैसे कि मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर के साथ मिलकर मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने कला कुंभ को ऑर्गेनाइज किया था। नेक्स्ट हम बात करते हैं तिरु-, तिरुवल्लुवार डे के बारे में। तो तिरुवल्लुवार डे जो है वो पोंगल सेलिब्रेशन के टाइम पर मनाया जाता है। दूसरी बात, जो तिरुवल्लुवार जी हैं वो तमिल के बहुत ही बड़े फिलोसोफर हैं।
इन्होंने अलग अलग किताबें लिख, लिखी हैं। इनकी जो फेमस किताब है that is Thirukkural, जिसके अंदर इन्होंने कैसे एथिक्स को कंडक्ट किया जाना चाहिए, पॉलिटी हो गया, इकोनॉमिक्स हो गया, इन सब चीज़ों का हमारी ज़िंदगी के अंदर हम इन सब चीज़ों को लेकर कैसे साथ चलेंगे, तो इन सब चीज़ों के बारे में इन्होंने तिरुकुराल के अंदर लिखा हुआ है। ये एक तमिल लिटरेचर है, ये चीज़ आपने याद रखनी है। नेक्स्ट is sixteen century के अंदर एक कॉम्प्लेक्स बनाया गया था जिसका नाम है एकम्बरेश्वर टेम्पल कॉम्प्लेक्स। ऐसा माना जाता है कि इस कॉम्प्लेक्स के अंदर जो पेड़ है उसके नीचे इन तिरुवल्लुवार जी का जन्म हुआ था। ये कुछ चीज़ें आपने तिरुवल्लुवार जी के बारे में याद रखनी है। नेक्स्ट हम बात करते हैं सेंट कुरियाकोस एलायस चवारा जी के बारे में। तो जैसे तिरुवल्लुवार जी तमिल में फेमस थे, इन द सेम वे जो ये सेंट हैं वो केरला वाले रीजन में फेमस थे। लेकिन इनका आपने टाइम पीरियड याद रखना है, दैट इज़ नाइनटीन्थ सेंचुरी के आसपास थे। इनके भी कुछ लिटरेरी वर्क्स थे जैसे कि अनस्था स्यायुदे रक्था स्यक्षम। तो ये इन्होंने एक तरह से मलयालम एपिक है। इन द सेम वे आत्मानुत्पम जो है इसके अंदर इन्होंने सोल के बारे में बात करी है। नेक्स्ट है ओरु नल्ला अपांते चवरुल। इसके अंदर ये बात करते हैं कि एक बच्चे की अपब्रिंगिंग और जो नरिशमेंट है वो कैसे होनी चाहिए। नेक्स्ट हम बात करते हैं गोट हेड योगिनी के बारे में। तो हमारे जो यूनियन मिनिस्टर ऑफ कल्चर हैं उन्होंने ये बोला था कि टेंथ सेंचुरी के टाइम पर ये जो गोट हेड योगिनी है वो एक तरह से चोरी हो गई थी। रिसेंटली ये लंदन वाले रीजन में पाई गई, तो इन्होंने बात करी है कि हम इस गोट हेड योगिनी को वापस करेंगे। अगर मैं इसके बारे में बात करूं तो आपको इसके बारे में ये पता होनी चाहिए ये कौन से टेम्पल में पाई जाती थी, किस कौन से टेम्पल से ये चोरी हुई थी। तो उत्तर प्रदेश में लोखारी बांदा, एक लोखारी बांदा वाले रीजन में एक टेम्पल लाई करता है। इस टेम्पल के अंदर ये स्टैचू लाई करता था, लेकिन टेंथ सेंचुरी के अराउंड ये स्टैचू चोरी हो गया था। ये जो स्टैचू है वो योगिनी कल्ट से रिलेटेड है। योगिनी कल्ट के अंदर आपने याद रखना है कि इसके अंदर बहुत सारे ऐसे तांत्रिक ट्रेडिशंस को फॉलो किया जाता है। कई बार आपसे पूछ लिया जाता है कि जो गोट हेड योगिनी है वो कौन से कल्ट से रिलेटेड है। नेक्स्ट हम बात करते हैं रविदास जयंती के बारे में। तो हिंदू कैलेंडर के अकॉर्डिंग जो माघ का मंथ होता है उस, उसकी पूर्णिमा को उस दिन रविदास जयंती को मनाया जाता है। अगर मैं रविदास जी के बारे में बात करूं तो फोर्टीन्थ सेंचुरी के अंदर जब भक्ति मूवमेंट चली थी तो उस टाइम पे इन्होंने भी बहुत ज़्यादा काम किया था। अलग अलग चीज़ों को ये एक भगवान में मानते मानते थे कि भगवान एक है, और इस टाइम पे जो अलग अलग डिस्क्रिमिनेटरी एक्टिविटीज़ होती थी उन सब चीज़ों के को एक तरह से अबॉलिश करने में इन्होंने काम किया है। इनकी कुछ जो पोएम्स हैं वो गुरु ग्रंथ साहिब जी में भी इंक्लूडेड हैं। अगर मैं गुरु रविदास कम्युनिटी के बारे में बात करूं, रविदासिया कम्युनिटी के बारे में बात करूं, तो ये जो कम्युनिटी है ज़्यादातर जलंधर वाले रीजन में लाई करती है और रविदास जयंती वाले दिन यहाँ वाले रीजन से वो वाराणसी जाते हैं, एक तरह से वहाँ पर जाकर रविदास जयंती को मनाते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं वर्ल्ड हेरिटेज नॉमिनेशन के बारे में। तो हमारे इंडिया में से जो मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर है उन्होंने होयसाल टेम्पल आर्किटेक्चर को वर्ल्ड हेरिटेज साइट की नॉमिनेशंस के लिए भेजने की बात करी है।
अगर मैं वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स की नॉमिनेशन की बात करूं तो सबसे पहले अगर कोई भी साइट वर्ल्ड हेरिटेज साइट बनती है उससे पहले उसके नॉमिनेशंस आते हैं और नॉमिनेशंस आने से पहले भी उस वर्ल्ड हेरिटेज साइट को एक लिस्ट में इंक्लूड होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। उस लिस्ट का नाम है यूनेस्को टेंटेटिव लिस्ट। एक साल तक अगर कोई भी हेरिटेज साइट इस लिस्ट के अंदर रहती है उसके बाद ही वो हेरिटेज साइट एलिजिबल है कि वो वर्ल्ड हेरिटेज साइट की लिस्ट में इंक्लूड होने के लिए नॉमिनेट हो सके। तो यहाँ पर जो मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर है उन्होंने होयसाल टेम्पल आर्किटेक्चर को नॉमिनेट करने की बात करी है। अगर मैं होयसाल टेम्पल्स के बारे में बात करूँ तो यहाँ पर तीन टेम्पल्स को इंक्लूड करने की बात करी गई है। कौन कौन से तीन टेम्पल्स हैं? एक है बेलूर वाला, हालेबीड वाला और सोमनाथपुरा वाला। ये तीनों के तीनों टेम्पल्स जो हैं वो कर्नाटका में लाई करते हैं और ये जो टेम्पल है वो Vesara style of temple architecture थे। आपको पता ही होगा कि जो नॉर्थ वाला रीजन है वहाँ पर एक पर्टिकुलर टाइप का टेम्पल आर्किटेक्चर होता है, that is Nagar style. In the same way southern वाले रीजन में एक पर्टिकुलर टेम्पल आर्किटेक्चर होता है, दैट इज द्रविड़ स्टाइल, और इन दोनों का जो मिक्सचर होता है दैट इज वेसारा स्टाइल। तो आपको पता होना चाहिए कि जो होयसाल टेम्पल आर्किटेक्चर है वो वेसारा स्टाइल के टेम्पल आर्किटेक्चर है। क्योंकि इसमें तीन टेम्पल्स को इंक्लूड करने की बात करी गई है तो हम एक एक करके तीनों टेम्पल्स के बारे में देख लेते हैं। सबसे पहला जो टेम्पल है that is Chennakeshava temple, जो कि बेलूर वाले रीजन में कर्नाटका में लाई करता है। तो सबसे पहली बात, ये जो टेम्पल है वो लॉर्ड विष्णु को डेडिकेटेड है। ऐसे करके आपको अलग-अलग टेम्पल्स जो हैं वो अलग-अलग भगवान को डेडिकेटेड मिलेंगे, तो इसलिए आपने ये चीज़ याद रखनी है कि जो चन्नकेश्वर टेम्पल है बेलूर वाला वो लॉर्ड विष्णु जी को डेडिकेटेड है। दूसरी बात कि जो होयसाल टेम्पल, होयसाल एम्पायर के किंग विष्णुवर्धन जी थे, उन्होंने इस टेम्पल को बनवाया था और ये जो टेम्पल है वो यागची रिवर के बैंक्स पर बना है। जो यागची रिवर है वो हेमवती रिवर की ट्रिब्यूटरी है और जो हेमवती रिवर है वो कावेरी रिवर की ट्रिब्यूटरी है। ये कुछ चीज़ें आपने याद रखनी है। नेक्स्ट जो टेम्पल है दैट इज होयसालेश्वर टेम्पल, जो कि हालेबीड में लोकेटेड है कर्नाटका रीजन के अंदर। ये भी किंग विष्णुवर्धन जी ने बनवाया था। नेक्स्ट इज ये जो टेम्पल है वो शिवा को डेडिकेटेड है। ये चीज़ आपने याद रखनी है, जो पिछले वाला टेम्पल था वो लॉर्ड विष्णु को डेडिकेटेड था। जो थर्ड टेम्पल है दैट इज केशव टेम्पल, जो कि सोमनाथपुरा कर्नाटका के अंदर लोकेटेड है और ये टेम्पल जो है वो कृष्ण कृष्ण जी को डेडिकेटेड है। नेक्स्ट हम बात करते हैं यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट के बारे में। तो आपको पता ही होगा कि जो यूनेस्को है वो एक तरह से यूनाइटेड नेशंस की एक स्पेशलाइज्ड एजेंसी है जिसका नाम है United Nation Educational Scientific and Cultural Organisation. ये ऑर्गेनाइजेशन 1945 के अंदर बनी थी और इसका जो हेडक्वार्टर है वो पेरिस फ्रांस के अंदर है। इन्होंने एक ट्रीटी साइन करी थी 1972 के अंदर, जिस ट्रीटी में इन्होंने बात करी थी कि हम वर्ल्ड के अंदर जितनी भी हेरिटेज साइट्स हैं उन सब साइट्स को प्रिजर्व करेंगे। तो यहाँ पर वर्ल्ड हेरिटेज साइट की लिस्ट में जो भी साइट्स इंक्लूड हो जाती हैं उनको प्रिजर्व करने के लिए जो फंड है वो यूनेस्को से आता है।
ऐसे ही हमारे इंडिया के अंदर अभी तक टोटल ऐसी 40 वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स हैं, जिसमें से अलग अलग कैटेगरीज की साइट्स हैं। जैसे कि इसमें 32 साइट्स जो हैं वो कल्चरल इंपॉर्टेंस की हैं, सेवन साइट्स नेचुरल प्रॉपर्टीज़ की हैं और जो एक साइट है वो मिक्स्ड साइट है। इन साइट्स के बारे में कुछ चीज़ें जो आपको याद होनी चाहिए। सबसे पहली बात तो क्योंकि एक मिक्स्ड साइट है तो आपको ये पता होना चाहिए कि कंचनजंगा नेशनल पार्क जो है दो हज़ार सोलह के अंदर ऐड हुई थी और ये एक मिक्स साइट है। इन द सेम वे जो सेवन नेचुरल साइट्स हैं उनके बारे में आपको थोड़ा बहुत पता होना चाहिए और रिसेंटली जो यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट की लिस्ट में जो साइट्स ऐड करी गई हैं वो भी आपको पता होनी चाहिए। जैसे कि जो धोलावीरा है जो कि गुजरात के अंदर लोकेटेड है उसको भी इस लिस्ट में इंक्लूड किया गया है और एक तेलंगाना के अंदर टेम्पल है जिसको हम बोलते हैं काकटिया रुद्रेश्वर या फिर रामप्पा टेम्पल, इसको भी अभी रिसेंटली इस लिस्ट में ऐड किया गया है। नेक्स्ट हम बात करते हैं चार मीनार के बारे में। तो रिसेंटली ये भी न्यूज़ में था, आपने इसके बारे में याद रखना है कि ये हैदराबाद तेलंगाना वाले रीजन में लाई करता है। ये जो चार मीनार है वो एक कुतुब शाही डायनेस्टी थी जो कि सिक्सटीन सेंचुरी के अराउंड एग्जिस्ट करती थी। उस डायनेस्टी का जो फिफ्थ किंग है that is Mohammad Quli Qutb Shah, इन्होंने चार मीनार को बनवाया था। तो यहाँ पे इसके अलग अलग फ्लोर्स हैं, उसके हिसाब से अलग अलग फ्लोर्स पे अलग अलग एक्टिविटीज़ को कंडक्ट करवाया जाता है। फॉर एग्जाम्पल इनका जो फर्स्ट फ्लोर है वहाँ पर एक मदरसा है, मदरसा यानी यहाँ पर बच्चों को पढ़ाया जाता है। इन द सेम वे चार मीनार के जो सेकंड फ्लोर है वहाँ पर एक मॉस्क है। नेक्स्ट हम बात करते हैं अतुकल पोंगल फेस्टिवल के बारे में। केरला वाले रीजन में ये जो फेस्टिवल है बहुत ज़्यादा फेमस है। इस फेस्टिवल के अंदर जो फीमेल्स हैं, ठीक है, वो एक पर्टिकुलर एक्टिविटी आकर परफॉर्म करती हैं। खुले में आकर ये एक तरह से चूल्हे के ऊपर राइस को बॉयल करती हैं, ठीक है, जो कि वो जो बॉइल्ड राइस है, जो भी ये डिश बनाते हैं वो एक देवी को ऑफर किए जाते हैं जिनका नाम है भगवती। अगर मैं भगवती की बात करूं तो ऐसा माना जाता है कि जो भगवती हैं, गॉडेस भगवती हैं, वो कन्नकी का रूप है। और आपको पता ही होगा कि तमिल लिटरेचर के अंदर जो कन्नकी हैं उनके बारे में सिलपादी क्रम के करम के अंदर लिखा गया है। सिलपादी करम एक ऐसी तमिल एपिक है जो कि इलांगो ने लिखी थी। ये कुछ चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। नेक्स्ट चीज़, ये जो फेस्टिवल होता है वो दस दिन का फेस्टिवल होता है जिसके नौवें दिन इस पोंगल फेस्टिवल को मनाया जाता है। उसके बाद ये जो इसके अंदर जो भी डिशेस प्रिपेयर करी जाती हैं वो एक टेम्पल के अंदर, पर्टिकुलर टेम्पल है जिसके अंदर गॉडेस को ये ऑफर करी जाती है। नेक्स्ट हम बात करते हैं व्यंजन द्वादशी के बारे में। तो जो व्यंजन द्वादशी है वो एक हिंदू कैलेंडर के हिसाब से पर्टिकुलर मंथ जिसका नाम है मार्गशिरा मंथ, उसके शुक्ल पक्ष वाली द्वादशी को ये मनाया जाता है फेस्टिवल।
इस द्वादशी के अंदर अलग अलग पकवान बनाए जाते हैं और वो इसीलिए बना, बनाए जाते हैं क्योंकि ये सिग्निफाई करता है एक तरह से हिस्टोरिकली अगर देखा जाए तो यहाँ पर जो यशोदा जी हैं, जो कि कृष्ण भगवान की माता जी थी, उन्होंने देखा कि जो कृष्ण जी हैं जब वो डेमंस के साथ फाइट कर रहे थे तो उस टाइम पे उनकी जो बॉडी है वो बहुत ज़्यादा वीक होती जा रही थी। तो इसी चीज़ को रिकवर करने के लिए यहाँ पर यशोदा जी ने अलग अलग व्यंजन उनको बना कर दिए थे। तो एक तरह से ये जो फेस्टिवल है वो फूड सिक्योरिटी से भी रिलेटेड है और यहाँ पर जो उड़ीसा पुरी वाला रीजन है वहाँ पर एक तरह से फूड सिक्योरिटी को प्रमोट करने के लिए इस फेस्टिवल को मनाया जाता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं पश्मीना शॉल के बारे में। तो आपको पता ही होगा कि जम्मू कश्मीर में पश्मीना शॉल को एक तरह से पश्मीना वूल को जीआई टैग मिला हुआ है। अगर मैं इस वूल के बारे में बात करूं तो ये एक पर्टिकुलर गोट से ही मिलता है जिसका नाम है चांगथंगी गोट। और ये जो गोट है वो जम्मू कश्मीर के एक तरह से लद्दाख वाले रीजन में पाई जाती है, जम्मू कश्मीर और लद्दाख वाले रीजन में पाई जाती है। इस गोट से जो वूल निकलता है वो बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होता है, हल्का होता है और इसमें बहुत ज़्यादा वार्मथ होती है। नेक्स्ट हम बात करते हैं सिलंबम आर्ट के बारे में। तो ये एक मार्शल आर्ट है जो कि तमिलनाडु वाले रीजन में बहुत ज़्यादा फेमस है। इस आर्ट के बारे में संगम लिटरेचर के अंदर भी मेंशन किया गया है। सिलंबल का मतलब यहाँ पर ये है कि sound of hills and nature, that means जो भी नेचर से आवाज़ आती है हम उस आवाज़ को यूज़ करते हैं अपने आप को डिफेंड करने के लिए। तो इस आर्ट में कुछ अलग अलग स्किल्स को परफॉर्म किया जाता है, जैसे जैसे कि नी स्ट्राइक्स हो गया, किकिंग हो गया, एल्बो स्ट्राइक्स हो गया, तो अलग अलग चीज़ें इसमें करी जाती हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं करकटम डांस के बारे में। तो रिसेंटली इस डांस को agricultural art form of Kerala में इंक्लूड करने की बात करी गई है। तो यहाँ से आपको पता ही चल गया होगा कि ये केरला वाले रीजन में इस आर्ट फॉर्म को मनाया जाता है। इसके अंदर जो फीमेल्स हैं एक स्वेइंग डांस परफॉर्म करती है, जिसके ऊपर इन्होंने जो ऊपर एक पर्टिकुलर वेसल को होल्ड किया होता है वो ऊपर तक भरा होता है और उसके ऊपर अलग अलग लेयर्स लगी होती हैं फ्लावर्स की। उन सारी लेयर्स को एक तरह से बैलेंस करके वो इस डांस को परफॉर्म करती हैं। और ये जो डांस है एक पर्टिकुलर फेस्टिवल के लिए ही मनाया जाता है, that is Mariamman festival. तो यहाँ पर जो मरियमन है वो गॉडेस ऑफ रेन है, that means rain की गॉडेस को यहाँ पर खुश करने के लिए इस डांस को परफॉर्म किया जाता है। तो that means यहाँ पर जो केरला वाले हैं वो बोल रहे हैं कि इसको हम एग्रीकल्चरल आर्ट फॉर्म में इंक्लूड करें, क्योंकि जहाँ जैसे ही रेन आएगी तो उसी की वजह से जो क्रॉप्स वगैरह हैं वो फ्लरिश हो पाएंगी। तो I hope आपको यहाँ तक जो Art & Culture के Current Affairs हैं वो समझ में आए होंगे। नेक्स्ट क्लास के अंदर हम कुछ बचे हुए Art & Culture के जो Current Affairs हैं वो कवर करने वाले हैं। आपके Art & Culture के टोटल टू लेक्चर्स होंगे, इसके अंदर हम अपने पिछले पूरे एक साल के जो Current Affairs हैं वो कवर कर लेंगे। तो thank you so much and have a nice day.